Ranbir Kapoor ये उन एक्टर्स में से एक हैं जिनके साथ नेपोटिज्म का टैग तो बचपन से लगा हुआ है और लोग हमेशा इनको नीचे गिराने का मौका ढूंढते हैं। लेकिन जो इनका फिल्म सिलेक्शन है और उन फिल्मों के अंदर इनकी एक्टिंग, इसकी वजह से टैलेंट वाला टैग हमेशा नेपोटिज्म पे भारी पड़ जाता है। देखो, जब हर कोई Bollywood के दी एंड की भविष्यवाणी कर रहा था, तब रणबीर की फिल्म brahmastra ने आके जैसे मानो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को एक दूसरी जिंदगी दे दी है। लेकिन उस फिल्म का सिर्फ अभी trailer आया है और पब्लिक के मिक्स रिव्यूज के बाद असली फैसला तो सीधा सितंबर में ही होगा पूरी फिल्म देखने के बाद। बट दोस्त, दिल छोटा मत करो, आपको उतना लंबा इंतजार करने की कोई जरूरत नहीं है। उससे पहले एक और धमाका होने वाला है जिसकी शुरुआत आज हो चुकी है। shamshera, इस फिल्म का कई सालों से सिर्फ नाम सुना है हम लोगों ने। Thanks to Covid भैया फिल्म ऑलरेडी साल दो साल अपनी ओरिजिनल release date से पीछे हो चुकी है। कुछ टाइम पहले एक छोटा सा teaser भी आया था जिसमें फिल्म की ऑफिशियल release date का अनाउंसमेंट किया गया था 22 जुलाई 2022, बोले तो एक महीने बाद। लेकिन वहां फिल्म से रिलेटेड कुछ भी नहीं दिखाया गया, सिर्फ एक्टर्स के थ्रू कहानी के थीम को समझाने की कोशिश की गई थी। बट टेंशन not दोस्त, फिल्म का ऑफिशियल पोस्टर लीक हो चुका है एंड यकीन मानिए इसको जी भर के देखने के बाद एक बात तो पक्की है, Bollywood is back, कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। मास सिनेमा जिसमें आजकल साउथ फिल्म इंडस्ट्री ने अपनी पकड़ बना रखी है, फिर चाहे केजीएफ, पुष्पा, आरआरआर, कोई भी फिल्म उठा के देख लो, हर एक सीन पूरे एक्सपीरियंस के बराबर है। अब उस फील्ड में Bollywood की तरफ से shamshera की एंट्री होना पक्की बात है और उसका सबसे बड़ा सबूत फिल्म का ये पोस्टर खुद है। जो नहीं जानते उनको बता दूं, फिल्म के अंदर ranbir kapoor एक डकैत का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। वो जिनको जिंदगी से ज्यादा मौत से प्यार है, ये जीते हैं सिर्फ मरने और मारने के लिए। वैसे रणबीर की लास्ट फिल्म आज से चार साल पहले आई थी 2018 में, संजू, जिसने बॉक्स ऑफिस पर कमाई के नए रिकॉर्ड्स क्रिएट किए थे। अब फैंस उनके कमबैक को सेलिब्रेट करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और ये रणबीर फैक्टर ही shamshera को असल मायने में स्पेशल बना सकता है। sanjay dutt फिल्म में नेगेटिव कैरेक्टर प्ले करेंगे, बोले तो केजीएफ के बाद अधीरा वाली कहानी संजू बाबा shamshera में विलन बन के कंटिन्यू करते हुए नजर आएंगे। फिल्म बना कौन रहा है? करण मल्होत्रा। नाम सुन के कुछ भी स्पेशल फील नहीं हुआ, गलती कर दी है गुरु। अग्निपथ का मॉडर्न वर्जन देखा था आपने, वो ऋतिक वर्सेस संजू बाबा एस कांचा चीना, उसके डायरेक्टर भी यही जनाब थे। अब देखो shamshera में सब कुछ है, हीरो के बराबर का विलन, पीरियोडिक टच देने वाली डाकू लुटेरों की कहानी और साथ में अग्निपथ जैसी मास फिल्म डिलीवर करने वाले डायरेक्टर। हो ना हो ये फिल्म Bollywood के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है। मास तो हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन क्लास मिलता है कि नहीं वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। और ज्यादा इंतजार करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कुछ घंटे या सिर्फ कुछ दिन बाकी है फिल्म के ऑफिशियल trailer के रिलीज होने में। आज पोस्टर आया तो कल या परसों trailer भी आ सकता है। यशराज फिल्म्स के लिए shamshera एकदम डू और डाई वाली फिल्म साबित हो सकती है, क्योंकि उनकी लास्ट चार पांच फिल्मों को पब्लिक ने बहुत बुरी तरह इग्नोर मारा है और Prithviraj उसका लेटेस्ट एग्जाम्पल है। इसीलिए बॉस shamshera के लिए एक एक कदम बिल्कुल फूंक के रखा जाएगा, कोई भी गलती का स्कोप नहीं है। फिल्म पब्लिक को पसंद आ गई तो पास्ट की सारी गलतियां माफ हो जाएंगी। तो बस तैयार हो जाइए, Bollywood is back वाले नारे और ज्यादा तेज आवाज में सुनाई देने वाले हैं और रीजन सिर्फ एक होगा, ranbir kapoor. फटाफट कमेंट मार के बताओ आपको क्या लगता है, brahmastra और shamshera दोनों मिलकर Bollywood के अच्छे दिन लेकर आएंगे या फिर साउथ फिल्मों को पकड़ना अब मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.